स्टेरॉयड के यूज़ को मैं गलत नहीं कहूँगा, बशर्ते आप उसको कुशल गाइडेंस के अंडर ले रहे हैं, आपको उसके प्रोज एंड कॉन्स पता है, कब उसको लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए, ऐसा कोई बताने वाला आपके पास कोई आपका भला चाहने वाला व्यक्ति होना चाहिए। आपको उसकी पीसीटी के बारे में पता होना चाहिए, पोस्ट साइकिल थेरेपी कैसे करते हैं, कब इसका ऑन टाइम होता है, कब इसका ऑफ टाइम होता है। ये सब चीज़ें अगर आप जानकारी में ले रहे हैं तो आप ले सकते हो। सपोज़ करिए कि अगर हमको बुखार आता है तो पहले हम उसको घरेलू उपचार के थ्रू ठीक करने की कोशिश करते हैं, ठंडे पानी की पट्टी रखना या घर में जो भी प्राकृतिक औषधियाँ हैं उनकी सहायता लेते हैं। जब हम नहीं होते ठीक उससे तो फिर हम मेडिकल हेल्प लेते हैं। इसी प्रकार हमारे शरीर की बीमारियों के कारण या फिर बढ़ती एज के कारण या फिर हमारे शरीर के हार्मोन सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, डाइट हमारी प्रॉपर नहीं है, उस केस में हम अपने फिटनेस गोल को अचीव नहीं कर पाते, पीछे रह जाते हैं और लोगों से। तब उस दशा में आप स्टेरॉयड की सहायता ले सकते हो, वो भी तब जब आप कोई फिटनेस गेम खेल रहे हैं या फिर कोई कंपटीशन के प्रिपेयर कर रहे हैं। हेलो मेरी यूट्यूब के फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत बेहतर होंगे आप सभी। एक नए वीडियो के साथ पुनः आप सभी की खिदमत में एक बार उपस्थित हो गया हूँ मैं आप सभी के अपने यूट्यूब के चैनल, जिसका नाम एक बार पुनः आप सभी को बता देना चाहता हूँ, dreamfitvlogs. वीडियो को बहुत ज़्यादा लंबा ना करते हुए चलते हैं हमारे आज के मेन कंटेंट की तरफ, जो कि है, बहुत से लोग बात नहीं करते इसके ऊपर, जो बात नहीं करना चाहते, लेते बहुत से लोग हैं बट नहीं करना चाह रहे इसके बारे में, वो नहीं डिस्क्लोज करना चाहते हैं अपनी चीज़ें, और वो है स्टेरॉयड यूज़। bodybuilding या फैट लॉस के लिए स्टेरॉयड यूज़ सही है या नहीं है, इस पर हम आज विस्तार से चर्चा करेंगे, तो बने रहिए मेरे चैनल के ऊपर। मेरे चलने की जो आवाज़ है वो इस वीडियो में सुनाई दे रही है, तो अभी बैठ जाते हैं हम एक जगह। तो आते हैं मुद्दे की बात पे। बट हर किसी की फिजिक लेवल, हर किसी के जेनेटिक्स अलग अलग होते हैं, हर किसी के बॉडी के हार्मोन अलग अलग होते हैं। बिगनर एज में जब आप पंद्रह तक की एज में या बीस पच्चीस तक की एज में होते हैं तो आपकी बॉडी के हार्मोन पीक लेवल पे होते हैं। जैसे जैसे आप पच्चीस से ऊपर जाने लगते हैं, तीस पैंतीस तक जाने लगते हैं, तो आपके बॉडी के हार्मोन उस लेवल के नहीं रहते जिस लेवल के आपके यंग एज में रहते हैं। तो हर चीज़ में आपको कहीं ना कहीं अपने आप से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। बहुत से लोग हम में से ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि नहीं यार, जब मैं छोटा था या जब मैं कॉलेज में था तो इतना किलोमीटर दौड़ता था, इतने पुशअप मारता था, इतने स्क्वाट वगैरह मारता था, बट अब जिस एज में है उस एज में उनके लिए वो करना संभव नहीं हो पाता है, चाहे वो काम की वजह से हो या चाहे आ, कोई भी मेंटल उनके पास प्रेशर हो उसकी वजह से, या एस्थेटिक लेवल पे उन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा चेंज कर लिया है। पहले जब हम पढ़ाई करते हैं, कॉलेज में होते हैं, तो हम बिल्कुल स्लिम होते हैं, क्योंकि चलना भागना बहुत ज़्यादा होता है।
पढ़ाई का लोड बहुत ज़्यादा होता है तो उस समय हम अपने आप के खाने के ऊपर ध्यान नहीं दे पाते, तो हम उस समय स्लिम ट्रिम होते हैं, तो हम हर चीज़ कंफर्टेबली कर पाते हैं। ऊपर से हमारे हार्मोन इतने पीक पे होते हैं कि हमसे वो चीज़ें आसानी से हो जाती हैं। बट जब हम ग्रोइंग एज में होते हैं, मतलब तीस पैंतीस की, जिसे सपोज़ करो कि मैं हूँ अभी, आ, मैं थर्टी एट में अगर अभी खेल रहा हूँ, तो मेरी आ, मैं अपने आप को कंपेयर करूँ पंद्रह बीस साल पहले से, तो उस समय की चीज़ें नहीं हो सकती हैं अभी। उस समय सिर्फ पढ़ाई का आपके ऊपर लोड होता है, बाकी और कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती। अभी आपको जॉब की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, सब चीज़ों के साथ साथ आपको खुद को मेंटेन करना है। ऊपर से एज भी बढ़ रही है और हार्मोन भी धीरे धीरे डाउन हो रहे हैं, तो फिज़िकल कहीं आप, आपको देखने को डाउन मिलते ही हैं अपनी परफॉर्मेंस में। तो आ, हर किसी की चॉइस होती है कि वो किस लेवल से आ, किस लेवल की फ़िटनेस चाहता है। कोई सिर्फ फिज़िकल फिट रहना चाहता है कि नहीं, फिटनेस किसी के लिए ये होता है कि नहीं यार वो थोड़ा बहुत चौबीस घंटे में जो होता है कि आधे पौन घंटे थोड़ा व्यायाम कर लें, थोड़ा रनिंग कर लें, और कोई स्विमिंग करना चाहता है, कोई साइकिलिंग कर रहा है, कोई फुटबॉल खेल रहा है, तो उसके माध्यम से वो अपने आप को फिट रखना चाहते हैं। फिट रहने की डेफिनेशन यहाँ पे ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको सिक्स पैक निकालने हैं, वैस्कुलरिटी बहुत ज़्यादा है, ये कहीं भी लिखा नहीं है कि फिट रहने की निशानियाँ हैं। आप मोटे भी हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आप सब चीज़ कर पा रहे हैं, सब चीज़ करने में सक्षम है, आप आप दौड़ भी ले रहे हैं, आप पुशअप भी मार लेना है, आप स्क्वाट भी कर लेना है, आपको जो भी चीज़ कही जा रही है, बेसिक वाली चीज़ें, बहुत ज़्यादा ओवर की बात नहीं करूँगा मैं, लेकिन बेसिक वाली चीज़ें जो आपको कही जा रही हैं आपको ईजिली कर पा रहे हो और आप मोटे हो, तो कोई आपको फिट ऐसा नहीं है कि जो आपको फिट नहीं कहेगा, हर कोई आपको फिट कहेगा। देखिए काम का प्रेशर है किसी के पास, दिन भर चेयर पर बैठ के आपको काम करना है या कुछ और चीज़ हैं बिजनेस के रिगार्डिंग आपको ट्रिप बहुत ज़्यादा लगाने पड़ते हैं, तो उस केस में नहीं हो पाता अपनी डाइट को मेंटेन कर पाना। अब मैं एक जिम का ओनर हूँ, मेरा काम चौबीस घंटे जिम में ही है, तो मेरे लिए पॉसिबल है कि मैं तीन तीन घंटे में, चार चार घंटे में अपनी मील ले लूँ, बट हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है। किसी को जॉब भी करनी है तो जॉब में वो कैसे अपने मील को मैनेज करेगा, ये हम पता है हम सभी को कि मैनेज कर पाना बहुत टफ है। कोई मीटिंग अगर हैंडल कर रहा है तो नहीं हो पाएगा उसके लिए पॉसिबल, कोई टूर पे गया, बिजनेस टूर पे गया, मार्केटिंग में गया तो उसके लिए नहीं हो पाएगा पॉसिबल, वो उस समय वही खाएगा जो उसके पास उस समय उपलब्ध होगा। तो अब बात आती है स्टेरॉयड यूज़ की कि स्टेरॉयड यूज़ क्यों होता है, कौन करता है, इसका यूज़ सही है या नहीं है। देखिए बडीज़, मैंने फिर आपको बोला है कि हर किसी के अलग अलग हार्मोन होते हैं और जिस लेवल का आज की डेट में खान पान चल रहा है, जिस लेवल की स्ट्रेटेजी है आज की डेट में, हमारे हार्मोन जल्दी एज में ही देखिए डाउन होने लगते हैं धीरे धीरे, क्योंकि खाना हमारी डाइट प्रॉपर नहीं है, जो खाने का बैलेंस है वो चीज़ नहीं है, फास्ट फूड का इंटेक बहुत ज़्यादा बढ़ गया हमारे खाने में, और पेय पदार्थ जो भी हैं लिक्विड सॉफ्ट ड्रिंक्स वो ज़्यादा हम यूज़ कर रहे हैं, जो चीज़ खानी चाहिए वो चीज़ नहीं खा रहे हैं, सनलाइट में हम लोग नहीं बैठते हैं कि धूप लग जाएगी, तो जो हमारे टेस्टोस्टेरोन को डाउन करते हैं वो सब चीज़ें अधिकतर हो ही रही हैं। जैसे हम घी नहीं खा रहे हैं, अच्छे फैट हैं जो वो चीज़ नहीं खा रहे हैं, सीड्स खाने का किसी को टाइम नहीं है, पम्पकिन सीड्स है, चिया सीड्स है, फ्लैक्स सीड्स हैं और भी बहुत सारे सीड्स हैं, और धूप में बैठने का किसी को टाइम नहीं है। तो ये चीज़ें क्या कर रही हैं, धीरे धीरे हमारे टेस्टोस्टेरोन को डाउन करती हैं। तो टेस्टोस्टेरोन मेनली बेसिकली होता क्या है कि आपकी जो परफॉर्मेंस है, जो मैन की मेन परफॉर्मेंस होती है, ताकत है, वो चीज़ मेन रिस्पॉन्सिबल होता है उसका टेस्टोस्टेरोन। आपकी परफॉर्मेंस जो आप जिम में दिखा रहे हो, कितना भारी आप वजन उठा रहे हो, ये सब चीज़ें, आपके सेक्स पावर जो है, वो सब चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होता है टेस्टोस्टेरोन। तो जब चीज़ हम ये चीज़ लेंगे ही नहीं, इन चीज़ों का लेने के लिए हमारे पास समय ही नहीं है, तो हमारा कहाँ से बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन सही अमाउंट में बनेगा। तो उसका आपको फ़र्क देखने को मिलता है जिम में। आप खाना टाइम पर नहीं खा रहे हो, हर मील को अपने स्किप कर रहे हो, जैसे सुबह नौ बजे खा लिया तो नौ बजे के बाद सीधे दो या तीन बजे खा रहे हो, तो ऐसा करके आप अपने बॉडी के मेटाबॉलिज्म को भी डाउन कर रहे हो, ठीक है। तो इस समय बहुत से लोग हमने यंगस्टर देखे हैं कि जो स्टेरॉयड की तरफ जाते हैं। देखिए, दो चीज़ आपको बताना चाहूँगा। स्टेरॉयड कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि दस पंद्रह या बीस रुपये में आ जाए, बहुत कॉस्टली चीज़ है, हर किसी के बस की बात यह है नहीं, तो लेना हो उसको। बट अगर आप उसको ले रहे हो तो प्रॉपर गाइडेंस के अंदर ले रहे हो तो वो चीज़ बुरी भी नहीं है। जैसे मैं हूँ, मेरे पास अब मैं थर्टी एट एज का हूँ, मुझे लग रहा है कि नहीं मेरी एज बढ़ रही है तो उसके हिसाब से मेरी परफॉर्मेंस डाउन हो रही है, मैं नहीं कम्पीट कर सकता। बहुत से लोग ऐसे भी हैं आज की डेट में जो जिमिंग कर रहे हैं और फोर्स करते हैं कि नहीं ताकत लगाओ, ताकत लगाओ, और ज़ोर से करो, जिम मार, मतलब जिम में लगा रहे तो और वेट मारो, खोखले हो अंदर से, ये चीज़ है। बट वो चीज़ नहीं होती है, है ना, बात वो चीज़ नहीं है। आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी है आप वो देखिए, आप कितने घंटे सो रहे हैं आप वो देखिए, है ना, आपका खाना कैसा है वो देखिए, वो सब डिफाइन करेगा कि आप कितना ज़्यादा वेट उठा रहे हो या नहीं उठा रहे हो। ऐसा नहीं है कि आप ताकत अंदर से नहीं लगा। जब भैया आदमी खा ही नहीं रहा है, उसके पास खाने के लिए टाइम नहीं है, डाइट लेने के लिए टाइम नहीं है, तो कहाँ से बंदा पुश करेगा अपने आप को, है कि नहीं। तो ये तो होती बेसिक चीज़ है। अब फिर मैं बता रहा हूँ कि स्टेरॉयड कोई हल्की चीज़ नहीं होती, सस्ती चीज़ नहीं होती है, जिससे भी आप ले रहे हो जान मतलब पूछ कर लें। और उन लोगों को बेसिकली लेना चाहिए कि जिन लोगों का आगे ड्रीम है इस फील्ड में जाने का, यानी बॉडी बिल्डिंग या कंपटीशन में जाने का, जिनके पास ड्रीम है वो लोग इसको ले सकते हैं। या फिर जिनके पास अच्छी मात्रा में पैसा है, जिनके पास है और वो लोग अपने शरीर को तराशना चाहते हैं, वो चीज़ लें। बाकी जो चीज़ अपने आप को फिट रखना चाहते हैं कि नहीं यार हमको सिर्फ फिटनेस के लिए, फिजिकल फिटनेस के लिए हमारे ऑर्गन सही ढंग से काम करें, वो लोग अगर ये चाह रहे हैं तो उन लोगों के लिए मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा कि उनको लेना चाहिए, क्योंकि अच्छी चीज़ भी नहीं है। अगर लत एक बार आपको इसकी लग जाती है तो फिर बहुत मुश्किल होता है इससे पार पा, पाना। तो स्टेरॉयड का यूज़ सही है अगर आप प्रॉपर गाइडेंस के साथ ले रहे हो, उसका प्रॉपर पीसीटी कर रहे हो, पोस्ट साइकिल थेरेपी कर रहे हो, तो ये सही है। अगर आपके पास पैसा नहीं है, आप घर से मांग मांग के इसको कर रहे हो, अभी आप एक दो महीने तक तो आपने सोच लिया कि नहीं यार एक दो महीने तक तो मैं कहीं से अरेंज करके देख लूँगा, तो ये चीज़ ऐसी नहीं है कि आपने एक दो महीने तक लगा ली तो ये आपके पूरा जीवन पर्यंत तक आपके साथ चलेगी। जो चीज़ आप आपने अभी आज स्टेरॉयड का यूज़ लिया है, एक दो महीने तक आप ले रहे हो, उसके बाद आपने छोड़ दिया तो आप बिल्कुल जहाँ पे थे उससे भी बिल्कुल डाउन चले जाओगे, ये तो फैक्ट वाली बात है। तो सोच समझ के ऊपर इसके ऊपर इन्वेस्ट करें, लोगों की एकदम बातों में ना आए कि नहीं आप ये ले लें ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपके पास पैसा है, आप अपने ऊपर साल दर साल लगा सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के साथ साथ, तो आप ले सकते हो। या फिर आपको इस फील्ड में जाना है, आपको इसमें कैरियर बनाना है, तो आप ले सकते हो। नॉर्मल आदमी को बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा कि उनको लेना चाहिए। ऐसा करके वो अपने शरीर को अंदर से खोखला ही कर रहे हैं, उनको कुछ फ़ायदा होना है नहीं कि दूसरे को दिखाने के लिए, कॉलेज में अच्छी बॉडी बनाने के लिए या लोगों के सामने टशन झाड़ने के लिए अगर steroid यूज़ कर रहे हैं तो बिल्कुल भी सही नहीं है। लोग हमारे बीच में ऐसे लोग हैं, मेरी जान पहचान में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, आपकी जान पहचान के बीच में भी होंगे जो स्टेरॉयड ले रहे हैं, ठीक है। देखिए, स्टेरॉयड लेने के बाद आपकी फिजिक में बहुत जल्दी चेंजेस आते हैं, ये तो फैक्ट वाली बात है। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो स्टेरॉयड ले रहे हैं, लेकिन पब्लिक में ये वो बात कर रहे हैं कि नहीं, ये मैंने सिर्फ नेचुरल बनाई है, कार्बोहाइड्रेट इंटेक कम करके बनाया है, प्रोटीन का हाई इंटेक बढ़ा के कर दिया है। तो ये ऐसे लोगों से बहुत बचने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। तो कभी भी आप इन लोगों के झांसे में ना आए कि मैंने ऐसा कर दिया, मैंने नेचुरल में जा रहा हूँ, क्योंकि वो तो अपना स्टेरॉयड लेके यूज़ बॉडी बना रहे हैं, बट बेचारे आप लोग हो जाते हैं जो उनके झांसे में आके, धोखे में आके अपने जो फूड के मैक्रोज हैं उनके साथ खेलने लग जाते हो, कार्ब कम कर देते हो, प्रोटीन बहुत ज़्यादा कर देते हो, वो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो अगर आपको सही जानकारी लेनी है तो अपने ट्रेनर से आप बात करो, अपने जो न्यूट्रिशन कोच है उससे आप बात करो। दस लोगों की ऐसे बातों में ना हो जो जिम कर रहे हैं, जिम में आके जिन्होंने अपनी बॉडी को स्टेरॉयड के बेस पर तराश लिया है और आपको वो भ्रमित कर रहे हैं, तो बिल्कुल भी ऐसा ना करें आप। तो ये मेरा कुछ बेसिक थी स्टेरॉयड के मामले में कि लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, है ना। आपको कोई भी इसमें समस्या हो या आपको कुछ भी डाउट हो, क्वेश्चन हो, आप पूछ सकते हो कि नहीं मेरे को हमें कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है, तो आप बेशक पूछ सकते हो। एक चीज़ और यहाँ पे ऐड करूँगा, जहाँ पे सपोज़ आपको लग रहा है कि नहीं आपको बॉडी आपकी सपोर्ट नहीं कर रही है, आपके हार्मोन आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, उस केसेस में भी आप ले सकते हो इसको, है ना। बढ़ती एज में चालीस पैंतालीस की एज में अगर कोई अपना करियर शुरू करना चाह रहा है या जिसको अपने शरीर को अच्छा करना है, फिजिक अच्छी करनी है, तराशनी है, तो वो भी इसको ले सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। बट उनको साइकिल की प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए, जिससे ले रहे हैं उसको प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए कि नहीं हमको कब लेना है, कब इसमें गैप करना है। देखिए, इसको लेने से पहले भी आपको अपनी बॉडी के ब्लड टेस्ट कराने पड़ते हैं, इसको छोड़ने के बाद भी अपनी बॉडी के ब्लड टेस्ट कराने पड़ते हैं, जिससे कि आपकी बॉडी के अंदर कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है। स्टेरॉयड लेके बाहर से तो बॉडी अच्छी खासी बन जाएगी, लेकिन अंदर से बॉडी कैसी है या आपके पैरामीटर कैसे हैं उसके बारे में भी जानकारी आपको होनी बहुत ज़रूरी है। तो छः छः महीने में, तीन तीन महीने में अपने बॉडी के ब्लड टेस्ट भी आप कराते रहें, चाहे आप स्टेरॉयड ले रहे हो या चाहे नहीं ले रहे हो। अंदरूनी भी हमको दिक्कतें पता होनी चाहिए कि नहीं। देखिए, आप सपोज़ कोई भी अगर बीमारी आपको है, आप अगर हॉस्पिटल जा रहे हो तो डॉक्टर आपको देखता बाद में है, टेस्ट पहले लिख देते हैं उसमें कि एम आर आई कराओ, अल्ट्रासाउंड कराओ, ठीक है, L F T K F T कराओ, कुछ भी कराओ, उसके बेसिस पे ही वो आपको दवाई देते हैं, है ना। तो जब आप अपने ऊपर जिम में ये चीज़ कर रहे हो तो पहले आपको अपना बेसिक पता होना चाहिए कि मेरी बॉडी के अंदर चल क्या रहा है। आपको स्टेरॉयड लेने को किसी ने बोल दिया कि स्टेरॉयड ले लो, लेकिन आपकी बॉडी उसको लेने में सक्षम है या नहीं है ये भी तो आपको पता होना चाहिए।
अगर आपकी बॉडी के पैरामीटर ऑलरेडी ज़्यादा हैं, ऑलरेडी बहुत कम है, तो स्टेरॉयड कहीं उसमें दिक्कत ना कर दे तो सामने वाला रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा उस चीज़ की, है ना। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो किसी ज्ञानी पुरुष से ही आप लें, सलाह लें, या किसी अच्छे न्यूट्रिशन कोच से सलाह लें जो आपका भला चाहता है, आपके फैमिली का भला चाहता है। ये नहीं कि आपने ले लेकर के उसको अपनी बॉडी को तराश तो लिया है, बट आपकी फैमिली उसका खामियाजा भुगत रही है, है ना। तो ये मेरा वीडियो का आज का टॉपिक था। समझ में आया हो तो प्लीज़ अच्छे अच्छे कमेंट दीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा इसको अपने मित्रों के बीच में, और चैनल को प्लीज़ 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 हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है, इसको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि थोड़ा सा मुझे पुश मिले, थोड़ा सा मुझे मोटिवेशन मिले। आपको लगे कुछ समझ में नहीं आ रहा, आप बेझिझक किसी भी समय, मेरा व्हाट्सअप नंबर है डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के अंत में भी मैंने डाल रखा है, आप मेरे से बेझिझक पूछ सकते हो। तो एक नई वीडियो के साथ पुनः आप सभी से बहुत जल्दी मुलाकात होती है, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें, धन्यवाद।